नमस्कार साथियों, नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। आपका ये वर्ष आपके लिए उज्जवल हो, आप अच्छे कीर्तिमान स्थापित करें, आपके अच्छे परसेंटेज बने, आप अच्छी सफलता अर्जित करें। साथियों, हम क्वेश्चन बैंक सीरीज़ पढ़ रहे हैं और क्वेश्चन बैंक सीरीज़ में अभी जो चैप्टर तेरह की बात कर रहे हैं, चैप्टर तेरह एमिन है और एमिन का हमने एक पार्ट पढ़ लिया है, आज ये सेकंड पार्ट है। हम क्वेश्चन बैंक के सभी प्रश्नों को हल कर रहे हैं सिस्टमेटिक विथ कॉन्सेप्ट के। तो आपको जो इससे एग्ज़ाम में काफ़ी कुछ हेल्प मिलेगी। आपका जो 2022 का जो परीक्षा परिणाम आएगा बेटर आएगा। बस आपको जो है मन लगा के थोड़ा धैर्य से पढ़ना पड़ेगा सारे क्वेश्चन आंसर को, है ना, मन लगा के पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपको जो पढ़ने से बोरियत होने लग जाए तो फिर पढ़ने का मज़ा नहीं आएगा, है ना। पढ़ो, एंजॉय से पढ़ो, मस्ती से पढ़ो, सारे चैप्टर्स आपको सॉल्व करने हैं। तो शुरुआत करें साथियों, एनिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि। आज का जो क्वेश्चन है aniline, aniline C six H five N H two aromatic amine है। इसको बनाने की प्रयोगशाला विधि देखते हैं। C six H five N H two aniline, मतलब इसको स्ट्रक्चर के फॉर्म में लिखेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं कि जो बेंजीन रिंग बनाते हैं उसके सिर पे क्या बिठा दो, एन एच टू को बिठा दो। इसको कहते हैं अपन एनिलीन कहते हैं। क्या कहते हैं? एनिलीन। एनिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि। तो प्रयोगशाला में एनिलीन टीन और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल द्वारा नाइट्रोबेंजीन के अपचयन से बनाते हैं। टीन और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल द्वारा नाइट्रोबेंजीन के अपचयन से बनाते हैं। नाइट्रोबेंजीन का अपचयन करवाया जाता है, रिडक्शन करवाया जाता है, तो हमें एनिलीन बनता है। पश्चवाही संघनित्र, एक रिफ्लक्स करवाया जाए, रिफ्लक्स कंडेंसेशन, मतलब उसमें क्या होता है कि वाष्प वापस फ्लास्क में आकर गिरती है, है ना, इसको कहते हैं पश्चवाही संघनित्र। जो अपन डिस्टिलेशन करते हैं तो उसमें तो जो संघनित्र रहता है उसका झुकाव ग्राही की तरफ रहता है, लेकिन पश्चवाही संघनित्र का मतलब होता है कि इसका झुकाव वापस उसी तरफ हो, है ना, उसी तरफ हो, ग्राही की तरफ ही हो, मतलब वाष्प वापस उसी फ्लास्क में आकर गिरे, तो इसको कहते हैं पश्चवाही संघनित्र। इस टाइप से लगाए जाते हैं। पश्चवाही संघनित्र लगे गोल पेंदे के फ्लास्क में 45 ग्राम, क्या लगाते हैं, 45 ग्राम दानेदार टीन तथा 25 ग्राम नाइट्रोबेंजीन लेकर उसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल थोड़ी थोड़ी मात्रा में, है ना, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल थोड़ी थोड़ी मात्रा में प्रत्येक बार लगभग 10 एम एल मिलाते हैं, प्रत्येक बार लगभग 10 एम एल मिलाते हैं। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाने के बाद, है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा पहले, चलिए फिर आगे बढ़ाते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। मिलाते हैं ना हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाने के बाद प्रत्येक बार फ्लास्क को हिलाया जाता है। हर बार जो है फ्लास्क को क्या किया जाता है, हिलाया जाता है। ये फ्लास्क यहाँ से वाष्प भेजी जा रही है, इसको गर्म किया जा रहा है सॉल्यूशन को, ये संघनित्र लगा रखा है, है ना।
मतलब इधर से वाष्प वापस इधर ही गिरे, इस तरीके से इसका अरेंजमेंट किया जाता है इसका, इस तरीके से बबलिंग ना हो इसकी पूरे सॉल्यूशन की, इसलिए झुकाव ऐसे रखा जाता है इस फ्लास्क को। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाने के बाद प्रत्येक बार फ्लास्क को हिलाया जाता है तथा ताप कितना रखा जाता है, 90 डिग्री सेल्सियस के ऊपर नहीं बढ़ने दिया जाता है। अब फ्लास्क को जल उष्मक के ऊपर गर्म करते हैं, ये जल उष्मक है, है ना, वाटर भरा हुआ है इसमें, जल उष्मक के ऊपर रखकर गर्म करते हैं। कुछ समय पश्चात नाइट्रोबेंजीन की गंध समाप्त हो जाती है। नाइट्रोबेंजीन किसमें कन्वर्ट हो गया, एनिलीन में। ठंडा करने पर एनिलीन स्टेनिक क्लोराइड नामक ठोस पदार्थ, एनिलीन स्टेनिक क्लोराइड नामक ठोस पदार्थ पृथक हो जाता है, अलग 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 पृथक हो जाते हैं। आगे बात करें, देखो ये जो रिएक्शन है इसकी ये है, होता क्या है, इसके अंदर एच सी एल भी डाल रहे हैं और टीन भी डाल रहे हैं। यहाँ पर जो अपने को एस एन और एच सी एल क्यों डाला जा रहा है इस रिएक्शन के अंदर, एस एन टीन और एच सी एल क्यों डाला, डाला जा रहा है, हमें ज़रूरत है इस हाइड्रोजन की, है ना, इस हाइड्रोजन की। तो S N H C L reaction करके S N C L four plus hydrogen निकल रही है, ये नवजात हाइड्रोजन की रिक्वायरमेंट हमें, ये नवजात हाइड्रोजन जो है C six H five N O two से रिएक्शन करेगा और ये बन जाएगा C six H five N और दो हाइड्रोजन यहाँ से C six H five N H two plus two H two O बन जाएगा। तो ये है रिएक्शन मेन, मेरी बात आपको समझ में आई होगी। इसके अंदर मतलब कुल मिला के नाइट्रोबेंजीन से क्या बनाया जा रहा है, एनिलीन बनाया जा रहा है। इसके अंदर क्या मिलाया गया, टीन और एच सी एल मिलाया गया। टीन क्या कर रहा है, एच सी एल के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ से तीन चार सी एल छीन लिया, एस एन सी एल और बन गया, यहाँ से हाइड्रोजन निकला। इस हाइड्रोजन से काम है अपने को, ये हाइड्रोजन जो है किससे रिएक्शन कर रहा है, नाइट्रोबेंजीन से रिएक्शन कर रहा है। तो C six H five N और दो हाइड्रोजन यहाँ से उठाए, C six H five N H two, चार हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन बच रहे हैं, टू एच टू लिख दिया। ये दोनों रिएक्शन लिख लो, काफ़ी है, चाहे नीचे वाली रिएक्शन आप एग्जाम में नहीं लिखो तो भी चलेगा, या फिर इसको लिखना चाहो तो C six H five N H two, two H C L S N C L four, इसको लिख सकते हो C six H five N H two dot H C L twice S N C L four, ऐसे लिखो तो भी चलेगा कि द्विक लवण एनिलीन स्टेनी क्लोराइड, या ये दोनों रिएक्शन लिख के आओ तो भी चलेगा। ये इसका डायग्राम है एनिलीन बनाने की विधि का। ओके, ये इसका डायग्राम है, एनिलीन प्राप्त हो रहा आपने इसको। एनिलीन स्टेनिल क्लोराइड लिख रखा है, इसके लिए इसकी कास्टिक सोडा के साथ रिएक्शन करवाते हैं। प्राप्त ठोस पदार्थों को कास्टिक सोडा विलयन द्वारा क्षारीय करने पर द्विक लवण, जो द्विक लवण है इसको इस फॉर्म में लिख रखा है, इसको ऐसे लिख रखा, द्विक लवण अपघटित हो जाता है और एनिलीन मुक्त हो जाता है, आपका एनिलीन मुक्त हो जाएगा पूरी तरह से, है ना। कास्टिक सोडा के साथ रिएक्शन करवाएंगे, एनएओएच के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो आपका एनिलीन पूरी तरह से अलग हो जाएगा, एनएसीएल अलग निकल जाएगा, ये अलग हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा। मिश्रण का क्या करवाते हैं, भाप आसवन। भाप आसवन कहाँ करवा रहे, ये भाप आसवन ही करवा रहे हैं, इसको भाप आसवन, यहाँ से भाप बेची जा रही है और यहाँ से एनिलीन की वाष्प बनेगी, एनिलीन की वाष्प को यहाँ पर अपन कलेक्ट कर लेंगे। ये डायग्राम है एनिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि, क्लियर है। चलिए अब आप इसका तो स्क्रीनशॉट आपने ले लिया था, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया था, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप, फिर आप आगे ये रिएक्शन हो रही है। चलिए आगे आगे क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। प्राइमरी एमीन, सेकेंडरी एमीन और टर्शरी एमीन में विभेद कीजिए। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एमीन के विभेद करने की विभेद कीजिए। विभेद करने के लिए परीक्षण एल्किल हैलाइड की क्रिया करवा रहे हैं, आर एक्स की क्रिया करवा रहे हैं अपन, तो तीन अणु एल्किल हैलाइड के साथ अभिक्रिया करके चतुर्थक लवण बनाते हैं। इसमें दो अणु रिएक्शन करेंगे द्वितीयक एमीन में। कितने अणु रिएक्शन करेंगे? दो अणु। द्वितीयक एमीन दो अणु एल्किल हैलाइड के साथ चतुर्थक लवण बनाते हैं, दो अणु की जरूरत पड़ती है। इसमें एक अणु एल्किल हैलाइड के साथ लवण बनाता है, एक अणु, एक अणु। इसमें इसमें तो कितने रिएक्शन करेंगे? तीन अणु। तीन अणु क्यों कर रहे हैं? प्राइमरी एमीन है ना, प्राइमरी एमीन तो इसके तीन अणु रिएक्शन करेंगे। ये लिया अपनों ने जैसे कि प्राइमरी एमीन, प्राइमरी एमीन में एन एच टू, ये आर एन एच टू, ये primary amine, R two N H द्वितीयक amine, R three N H, R three N है ना, ये तृतीयक एमीन हो गया, टर्शरी एमीन। तो इसमें जो जगह है सिर्फ इसमें तीन मालिक्यूल और दो हाइड्रोजन निकल जाएंगे, है ना। ये जो है आर एन एच टू के साथ में आर एक्स के तीन मालिक्यूल, आर एक्स के तीन मालिक्यूल रिएक्शन करेंगे, है ना। तीन अणु एल्किल हैलाइड के साथ अभिक्रिया करके क्वाटरनरी लवण बनाते हैं। इसके दो हाइड्रोजन निकलेंगे, कितने निकल जाएंगे? दो हाइड्रोजन निकल जाएंगे और एल्किल ग्रुप जुड़ेगा और उसके साथ में एक्स भी जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये ये जो है आर फोर, इसको लिख सकते हो आप R four N X, N X, R four N X बनेगा। ये चतुर्थक लवण, चतुर्थक लवण बनाते हैं आर फोर एन एक्स इस टाइप का। तो एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया, तो तीन अणु एल्किल हैलाइड के साथ अभिक्रिया करके चतुर्थक लवण बनाते हैं। इसमें सिर्फ दो अणु ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्योंकि दो एल्किल ग्रुप ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। इसमें एक ही एल्किल ग्रुप और जुड़ेगा क्योंकि तीन एल्किल ग्रुप तो ऑलरेडी इसमें जुड़े हुए हैं। नाइट्रस अम्ल की अभिक्रिया, एल्कोहल और नाइट्रो नाइट्रोजन बनाते हैं। नाइट्रस अम्ल की क्रिया होती है तो बताया था ये रिएक्शन मैंने, एल्कोहल और नाइट्रोजन। तेल जैसा द्रव नाइट्रोसामीन बनाते हैं जो फिनॉल और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करके क्षारीय करने पर नीला या बैंगनी हो जाता है। केवल योगात्मक यौगिक बनाता है, एडिशन प्रोडक्ट बनाता है ये। आगे अम्ल क्लोराइड से अभिक्रिया, मोनो एल्किल व्युत्पन्न बनते हैं, डाई एल्किल व्युत्पन्न बनते हैं, योगात्मक यौगिक बनते हैं। अम्ल क्लोराइड मतलब एसिड क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाओगे तो। फिर है आपके कार्बिल एमीन अभिक्रिया, सिर्फ यही देता है भैया कार्बिल एमीन अभिक्रिया। कौन देता है? प्राइमरी एमीन ही देता है। क्लोरोफॉर्म और केओएच के साथ गर्म करने पर दुर्गंध युक्त कार्बिल एमीन बनता है, प्राइमरी एमीन बनता है। आइसोसाइनाइड बनने की तीव्र गंध आती है इसमें।
प्राइमरी एमीन का परीक्षण किया जाता है इसके थ्रू, है ना, कार्बिल एमीन अभिक्रिया के थ्रू। कोई अभिक्रिया नहीं होती है, कोई अभिक्रिया नहीं होती है। कार्बन डाइसल्फाइड के साथ अभिक्रिया, आइसोथायोसाइनेट बनाने के कारण सरसों के तेल जैसी गंध आती है। No reaction, no reaction. Carbon disulphide मतलब सी एस टू के साथ में। मेथिल ऑक्जेलेट के साथ अभिक्रिया तो डाई एल्किल ऑक्जेमाइड बनते हैं जो ठोस होते हैं, डाई एल्किल ऑक्जेमिक एस्टर बनते हैं जो द्रव होते हैं, ये कोई रिएक्शन ही नहीं करता भैया। बेंजीन सल्फोनिक क्लोराइड से अभिक्रिया, मोनो एल्किल सल्फोनामाइड बनते हैं, के ओ एच में विलय है, डाई एल्किल सल्फोनामाइड बनते हैं, के ओ एच में अविलय है और कोई अभिक्रिया नहीं होती है। तो बहुत सारी रिएक्शन तो तृतीयक एमीन तो बहुत सारी रिएक्शन करता ही नहीं है क्योंकि उसकी वैलेंसी फुलफिल होती है, तीन एल्किल ग्रुप ऑलरेडी जुड़े रहते हैं जो कि हटते नहीं है। क्लियर है? तो ये रिएक्शन देख लेना आप, कौन सी रिएक्शन देखी अपनों ने, प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक एमीन में difference, primary secondary tertiary amine में डिफरेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ज्विटर आयन, ज्विटर आयन, मेरी बात ध्यान से सुनना। ज्विटर आयन में क्या होता है, ये देख रहा हूँ, लिख रहा हूँ मैं, N H R N H two C H R C double O H, ये एमिनो एसिड्स हैं। क्या कहते हैं इनको? एमिनो एसिड्स कहते हैं। और एमिनो एसिड से हम ज्विटर आयन की बात करेंगे। होगा क्या, एमिनो एसिड्स में डिफरेंट टाइप के आर होते हैं, उसके आधार पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एमिनो अम्ल होते हैं। जैसे यहाँ आर की जगह एच होता तो उसको ग्लानिन कहते हैं, आर की जगह सी एच थ्री जुड़ा होता तो उस एमिनो अम्ल को एलानिन कहते हैं। तो डिफरेंट टाइप के एमिनो अम्ल होते हैं, उसके आधार पर डिफरेंट टाइप का आर होता है, उसके आधार पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एमिनो अम्ल होते हैं। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एमिनो अम्ल होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की क्या करते हैं, प्रोटीन्स बनाते हैं। अब ज्विटर आयन की कंडीशन में क्या होगा कि ये एच को पहुंचा दूं मैं यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी डबल ओ माइनस, ध्यान से देखिएगा, ये N H three plus C H R और ये सी डबल ओ माइनस, ये ज्विटर आयन की कंडीशन है। तो एमिनो अम्ल में एक ही अणु में विद्यमान दो विपरीत स्वभाव वाले समूहों एन एच टू और सी डबल ओ एच की परस्पर क्रिया से, एन एच टू और सी डबल ओ एच की परस्पर क्रिया से आंतरिक लवण जैसी संरचना बनती है, जिसे क्या कहते हैं, ज्विटर आयन कहते हैं। और इसको कहा जाता है एमिनियम आयन। इसको क्या कहा जाता है, एमिनियम आयन, एमिनियम आयन। और इसको कहते हैं carboxylate ion, C double O minus को कार्बोक्सिलेट आयन। यह है ज्विटर आयन। अब इसके बारे में और आगे पढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इन आंतरिक लवणों को क्या कहते हैं, ज्विटर आयन। ये, ये ज्विटर आयन कंडीशन, ये हम्म ये zwitter ion R C H C double O minus और ये N H three plus, N H three plus. इन आंतरिक लवणों को ज्विटर आयन या उभयधर्मी, है ना, विद्युत अपघटी या द्विध्रुव आयन कहते हैं। द्विध्रुव संरचना के कारण, द्विध्रुव मतलब प्लस और माइनस दोनों चार्जेस हैं, प्लस और माइनस दोनों चार्जेस हैं। द्विध्रुवी संरचना के कारण ये उभयधर्मी अम्ल क्षारक गुण प्रकट करते हैं, अर्थात ये अपने से प्रबल अम्ल से प्रोटॉन ग्रहण करके लवण बनाते हैं, प्रोटॉन ग्रहण करके लवण बनाते हैं और अपने से प्रबल क्षार को प्रोटॉन का दान कर सकते हैं। एमिनो अम्ल का अम्लीय गुण एमिनियम आयन N H three plus के कारण होता है अम्लीय गुण, और क्षारकीय गुण carboxylate ion C double O minus के कारण होता है। मतलब सी डबल ओ माइनस में क्या क्षारकीय गुण होता है, ये एच प्लस को ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखता है, और ये अम्लीय गुण होता है N H three plus ion के कारण, ये एच प्लस को देने की प्रवृत्ति रखता है। तथा के ए एमिनियम आयन की अम्लता और के बी जो दे रखा है वो कार्बोक्सिलेट आयन की क्षारकता को निरूपित करता है। ध्यान से देखिएगा, इसमें जो है ये R C H N H three plus C double O minus H two O के साथ, तो यहाँ से क्या किया इसने एक एच प्लस को खींच लिया है ना, यहाँ से एन एच थ्री प्लस से एक एच प्लस खींच लिया तो ये एच टू ओ कन्वर्ट हो गया एच थ्री ओ प्लस में। ऐसे R C H C double O minus N H two, यहाँ पर क्या किया इसने एक एच प्लस ग्रहण कर लिया, यहाँ पर एक एच प्लस ग्रहण कर लिया तो ये C double O minus group किस में कन्वर्ट हो गया, सी डबल ओ एच में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, सी डबल ओ एच में कन्वर्ट हो गया, ये एक एच यहाँ पे आ गया, एक एच यहाँ पे आ गया, तो ये कन्वर्ट हो गया एन एच थ्री प्लस और सी डबल ओ एच, ये रह गया ओ एच माइनस। जब किसी एमिनो अम्ल को जल में घोला जाता है तब जलीय विलयन में प्रदर्शित रूपों के साम्य मिश्रण बनता है। जल अम्ल और क्षारक दोनों के समान व्यवहार प्रदर्शित करता है। जल क्या है, H प्लस देता भी है और H प्लस ग्रहण भी करता है, इसलिए अम्ल और क्षारक दोनों के समान गुण प्रदर्शित करता है। ध्यान से देखिएगा ये कंडीशन, ये ये एन एच थ्री प्लस है, ये क्षारकीय आयन है, है ना, ये इस कंडीशन में क्षारकीय आयन है, और इस कंडीशन में ये सी डबल ओ माइनस ये अम्लीय आयन, सी डबल ओ एच से सी डबल ओ माइनस बना तो ये हो गया अम्लीय आयन। ठीक है, एन एच थ्री से एन एच टू से एन एच थ्री प्लस बना, ये हो गया क्षारकीय आयन। ये H plus minus H plus होगा तो यहाँ से एच प्लस निकल गया तो ये इसमें कन्वर्ट हो गया, इधर से वापस एच प्लस आया तो ये वापस ये हो गया। अगर इधर से इधर की देख रहे हैं तो माइनस एच प्लस हो रहा तो यहाँ से एक हाइड्रोजन कम हो रहा तो ये एन एच थ्री को एन एच टू प्लस में कन्वर्ट कर दिया, बाकी का ऐसा कैसा ये इधर से इधर आए वापस तो वापस एच प्लस जोड़ दिया, कहाँ पर जोड़ दिया, इस जगह वापस एक एच प्लस जोड़ दिया। ये द्विध्रुव आयन, और द्विध्रुव आयन को ही क्या कहते हैं, ज्विटर आयन कहते हैं। ये zwitter ion R C H C double O minus और ये एन एच थ्री प्लस, ये द्विध्रुव आयन या ज्विटर आयन इसी को कहते हैं भैया। और ये एच वापस यहाँ पे भेज दिया तो ये आपका बन गया उदासीन एमिनो अम्ल। यहाँ का एच यहाँ भेज दिया, ये उदासीन एमिनो अम्ल बन गया। तो ये ज्विटर आयन में यही चर्चा करनी है अपने को।
ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा इसको अच्छे से, काफ़ी कुछ मेहनत करनी पड़ रही है आपके लिए। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन, एमीन की क्षारीय प्रकृति को समझाइए। एमीन की क्षारीय प्रकृति को समझाइए। एमीन में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एमीन होते हैं, primary amine, secondary amine, tertiary amine. ठीक है, तो एमीन की क्षारीय प्रकृति को समझाना है आपको, समझाओगे? चलिए, एमीन की क्षारीय प्रकृति, यहाँ पर आप ये देखोगे कि ये आर, फिर ये एन, ये एच और ये, सॉरी, ये आर और ये आर, इसको क्या कहते हैं? टर्शरी एमीन कहते हैं, तृतीयक एमीन कहते हैं। ये एन, अगर दो एल्किल ग्रुप जुड़े हुए हैं, ये आर और ये आर और ये एच, इसको क्या कहते हैं? सेकेंडरी एमीन कहते हैं, इसको कहते हैं सेकेंडरी एमीन। और यदि एन से एक आर ये जुड़ा हुआ है और दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, इसको कहते हैं प्राथमिक एमीन, और इसको कहते हैं अमोनिया। ये ammonia, primary amine, secondary amine और ये टर्शियरी एमीन, और इसको कहते हैं अपन अमोनिया। तो एमीन की क्षारीय प्रकृति को समझाइए। तो चूंकि एलिफेटिक एमीन अमोनिया के व्युत्पन्न है, अमोनिया के व्युत्पन्न है सभी, मतलब अमोनिया में से हाइड्रोजन आप हटाते जाओ, अमोनिया में से आप जो है हाइड्रोजन हटाते जाओ, क्या बनता जाएगा? एमीन बनता जाएगा। एक हाइड्रोजन हटा तो ये प्राइमरी एमीन बन गया। अगर दो हाइड्रोजन हटाए और दोनों जगह एल्किल ग्रुप जुड़ गए तो ये द्वितीयक एमीन बन गया। अगर तीन हाइड्रोजन बना हटाए, तीनों हाइड्रोजन हटाए और तीनों जगह एल्किल ग्रुप जुड़ गया तो ये टर्शरी एमीन बन गया। तो चूंकि एलिफेटिक एमीन अमोनिया के व्युत्पन्न है इसलिए यहाँ भी क्षारीय होते हैं। कैसे होते हैं? क्षारीय होते हैं, किंतु अमोनिया से अधिक बेसिक होते हैं। क्या होते हैं? अधिक बेसिक। क्यों होते हैं अधिक बेसिक? क्योंकि इनके पास यहाँ पर क्या है? इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी ग्रुप है। एल्किल ग्रुप क्या होता है? इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी ग्रुप, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा देते हैं, तो ये एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने की प्रवृत्ति और ज़्यादा बढ़ जाती है, है ना। अमोनिया के बजाय ये ज़्यादा क्षारीय होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनमें एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने की प्रवृत्ति क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, क्योंकि एल्किल ग्रुप प्रेजेंट होता है। आर के alkyl group, alkyl group electron प्रतिकर्षी होता है, तो एल्किल ग्रुप इस नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएगा और बढ़ाने के कारण ये और क्षारीयता पैदा कर देगा। तो अमोनिया से अधिक बेसिक मतलब क्षारीय होते हैं। बेसिक गुण नाइट्रोजन परमाणु पर ये एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म रहता है, एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपस्थिति के कारण होता है। यह एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म प्रोटॉन को स्वीकार कर लेता है। किसको स्वीकार कर लेता है? आसानी से प्रोटॉन को ग्रहण कर लेता है। प्रोटॉन जो ग्रहण करते हैं उसे क्षार कहते हैं। एमीन में एल्किल समूह के प्लस आई प्रभाव के कारण, कौन सा शो करता है ये? प्लस आई इलेक्ट्रॉन दे रहा है। प्लस आई प्रभाव के कारण एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपलब्धता बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपलब्धता बढ़ जाती है। इस कारण एलिफेटिक एमीन अपेक्षा से अधिक बेसिक हो जाते हैं। ये एलिफेटिक एमीन अपेक्षा से अधिक बेसिक हो जाते हैं। इन एमीनों की बेसिक प्रकृति का क्रम ये होगा, सबसे ज़्यादा टर्शरी, सबसे ज़्यादा tertiary, then secondary, then primary, then ammonia, ये होगा। किंतु व्यवहारिकता के क्रम में क्या होता है, ये क्या होगा कि इस त्रिविमी इफेक्ट डालते हैं, स्टेरिक हिंड्रेंस होता है इसके कारण। ये तीन तीन एल्किल ग्रुप रहते हैं तो ये क्या करते हैं कि एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने में वापस बाधा पैदा करने लगते हैं। तो एक्चुअल में क्या होता है कि सबसे ज़्यादा बेसिक होता है द्वितीयक, ध्यान से देखना, सबसे ज़्यादा बेसिक होता है द्वितीयक, फिर टर्शरी, फिर प्राइमरी और फिर अमोनिया होते हैं बेसिक व्यवहारिक रूप में। व्यवहारिक रूप में सबसे ज़्यादा कौन होता है? सेकेंडरी, ये सबसे ज़्यादा बेसिक होता है, फिर ये, फिर ये और फिर ये। समझ, समझना, सेकेंडरी, सॉरी सेकेंडरी के बाद में प्राइमरी, सॉरी प्राइमरी और फिर टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी और फिर टर्शरी और फिर अमोनिया होता है। इसमें तीन एल्किल ग्रुप होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षित है लेकिन ये त्रिविमी बाधा पैदा कर रहे हैं इस एक, एकांक इलेक्ट्रॉन युग्मों को देने के लिए। तो वापस उस कंडीशन में क्या कहेंगे, सबसे ज़्यादा जो होगा केमिस्ट्री है तो एक्सेप्शन है, सबसे ज़्यादा द्वितीयक है, द्वितीयक से फिर प्राइमरी, प्राइमरी से फिर टर्शरी और टर्शरी से फिर अमोनिया। तो एलिफेटिक एमीन अमोनिया से ज़्यादा क्षारीय तो है, और सबसे ज़्यादा क्षारीय कौन सा माना? द्वितीयक, फिर प्राइमरी, फिर टर्शरी और फिर अमोनिया को माना। क्लियर है? ये स्क्रीनशॉट लीजिए। ये एमीन की क्षारकता इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। एलिफेटिक एमीन अपेक्षा से अधिक बेसिक होते हैं, इन एमीनों की बेसिक प्रकृति का क्रम tertiary, then secondary, then primary और ये क्या है? अमोनिया, एन एच थ्री अमोनिया है। किंतु व्यवहार में इनकी क्षारीयता, इनकी क्षारीयता प्रबलता का क्रम यह नहीं पाया जाता। इनकी क्षारीयता प्रबलता का क्रम secondary, then primary, then tertiary, then ammonia ये होगा। त्रिविमी बाधा पैदा करते हैं। ज़्यादा ज़्यादा भी होना अच्छी बात नहीं है कि हाँ ज़्यादा ग्रुप लग गए, उस कंडीशन में फिर बाधा पैदा हो जाएगी। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन है एथिल एमीन तथा एनिलिन, एथिल एमीन तथा एनिलिन की नाइट्रस अम्ल से क्रिया। मतलब ये, ये क्वेश्चन कौन सा है? एलिफेटिक एमीन और एरोमेटिक एमीन की किससे क्रिया करवाओ आप? नाइट्रस अम्ल के साथ में। एलिफेटिक और एरोमेटिक प्राथमिक एमीन की नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया करवाओ। तो ये है एथिल एमीन और एनिलिन, है ना, इनकी नाइट्रस अम्ल के साथ। ये एरोमेटिक एमीन हो गया, ये एलिफेटिक एमीन, कुछ भी नहीं है इसमें। इस वाली रिएक्शन में C six H five, C six H five और ये यहाँ से O और यहाँ से H उठा लिया, ये N और ये N, ये एन टू, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, ये एच टू ओ। पहले भी आ गई reaction. Ethyl amine H N O two अम्ल, एच एन ओ टू मतलब नाइट्रस अम्ल से क्रिया करके एन टू गैस, यहाँ एच टू नहीं है, एन टू गैस बनाता है, जबकि एनिलिन ऐसा नहीं करता है। अब एनिलिन की एच एन ओ टू से किससे क्रिया करवाओ? एनिलिन एच एन ओ टू है ना तथा अम्ल से एच सी एल से क्रिया कर, क्रिया कर बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड रंजक उत्पन्न करता है। यह एन टू गैस का उत्पादन नहीं करता है, यह एन टू गैस का उत्पादन नहीं करता है। ठीक है, C six H five N two C L, ये बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड बन रहा है, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। क्लियर है? ये रिएक्शन मैंने पहले भी बता दी थी, पहले भी आ चुकी है ये रिएक्शन। होगा क्या भैया, ये एच एन ओ टू कहाँ से बना? ये इस रिएक्शन को मैं अब आप ऐसे समझिए, ये C six H five N H two, ध्यान से देखना, प्लस ये बन रहा है आपके लिए H N O two. H N O two कैसे बना? एच एन ओ टू बना आपका एन ए एन ओ टू और एच सी एल की क्रिया से एच एन ओ टू बना, सोडियम नाइट्राइट की क्रिया से। यहाँ ये लिया मैंने एच एन ओ टू प्लस ये लिया अपनों ने एच सी एल, ध्यान रखना, ठीक है, एच एन ओ टू। यहाँ पर एन ए एन ओ टू की क्रिया से जो है एन ए एन ओ टू और एच सी एल की क्रिया से ये एच एन ओ टू बन रहा है, इमेजिनेशन करना। यहाँ पर ये सी सिक्स एच फाइव, ये एन और ये एन, और यहाँ से उठा दिया सी एल, ठीक है, तो ये हो जाएगा C six H five N two C L, N two C L plus दो हाइड्रोजन ये और एक हाइड्रोजन ये, तीन और एक ये, चार हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन, प्लस लिख लो आप टू एच टू ओ, ये बन गया बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। तो एच एन ओ टू और अम्ल की क्रिया से बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड रंजक उत्पन्न करता है। यहाँ पर एन टू नहीं निकल रही, जबकि यहाँ पर एन टू निकल रही है। एथिल एमीन की नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया करवाते हैं तो नाइट्रोजन बनती है। ओके, चलिए आगे बढ़े, थोड़ा बहुत हो रहे, क्या बात है। शिमट अभिक्रिया, अब शिमट अभिक्रिया और मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया। शिमट अभिक्रिया इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बेटा जी, शिमट अभिक्रिया। शिमट अभिक्रिया जब क्लोरोफॉर्म या सी सिक्स एच सिक्स है ना, बेंजीन दे रखा है, क्लोरोफॉर्म या सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन में विलय हाइड्रोजोइक अम्ल, हाइड्रोजोइक अम्ल किसको कहते हैं? एच एन थ्री, मतलब अपन एन एच थ्री पढ़ते हैं, यहाँ पर क्या देख रहे हैं? H N three, H N three, H N three को हाइड्रोजोइक अम्ल कहते हैं। कि मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल पर हाइड्रोजोइक अम्ल की मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल क्या ले रखा है? एसिटिक अम्ल पर किसकी क्रिया करवा रहे हैं? एच टू फोर की उपस्थिति में पचपन डिग्री सेल्सियस पर क्रिया कराई जाती है तो प्राथमिक एमीन बनता है।
किसमें? क्लोरोफार्म या बेंजीन में विलय। क्लोरोफार्म या बेंजीन में किसको विलय कर रखा? इसको। क्लोरोफार्म या बेंजीन में किसको विलय कर रखा? इस हाइड्रोजोइक अम्ल को। इसकी क्रिया किसके साथ करवा रहे हैं? मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल, एसिटिक अम्ल के साथ में। किसकी उपस्थिति में? एच टू फोर की उपस्थिति में। तो भाई साहब यहाँ पर क्या बन रहा है? एमीन बन रहा है, प्राथमिक एमीन। तो सी एच थ्री यहाँ से लिया, एक नाइट्रोजन यहाँ से उठाया, एक एच ये उठाया और एक एच ये, C C H three N H two बन गया। यहाँ से क्या हो जाएगा? सी ओ टू, ये सी ओ टू, और यहाँ पे तीन नाइट्रोजन है, तीन नाइट्रोजन में से एक नाइट्रोजन ये काम, दो नाइट्रोजन और बच रहे, ये लिख लिया। समझ में आया? सेम ऐसे कैसे ही सी सिक्स एच फाइव, यहाँ का एन थ्री में से एक नाइट्रोजन उठाया, एक एच ए और एक H A, C six H five N H two, aromatic amine बन गया, इसको एनिलिन भी कहते हैं। प्लस ये सी ओ टू, ये सी ओ टू, ये सी ओ टू बन गया, प्लस दो नाइट्रोजन और बच रहे थे, ये नाइट्रोजन लिख लिए। क्लियर है? नेक्स्ट रिएक्शन है मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया। मस्टर्ड किसको कहते हैं? सरसों को कहते हैं, सरसों के तेल अभिक्रिया, सरसों तेल अभिक्रिया ये भी कह सकते हो आप। तो एलिफेटिक प्राथमिक एमिनो को, ये एलिफेटिक प्राथमिक एमीन है C H three N H two, इसकी किसके साथ रिएक्शन करवाई? कार्बन डाइसल्फाइड तथा H G C L two, H G C L two के साथ गर्म करने पर सरसों के तेल जैसी गंधयुक्त मेथिल आइसोथायोसाइनेट बनता है। ये क्वेश्चन भी आता है कि मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया में क्या बनता है, तो मेथिल आइसोथायोसाइनेट बनता है, इसलिए इस अभिक्रिया को मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया कहते हैं। देखो मेथिल एमीन की रिएक्शन हुई सी एच थ्री एन एच, ठीक है, ये जो है ना ये ऐसे था सी डबल बॉन्ड एस और ये एस डबल बॉन्ड, तो ये ये हाइड्रोजन इधर जुड़ गया, तो ये सी एच थ्री एन एच, एक हाइड्रोजन यहाँ जोड़ दिया और ये सी एच टू इस टाइप से, तो ये इंटरमीडिएट कंपाउंड बना। इसकी किसके साथ रिएक्शन करवाई? H G C L two के साथ करवाई, तो C H three N C S, C H three N C S methyl isothiocyanate, C H three N C S methyl isothiocyanate plus क्या है, ये हो गया एच जी एस, ये हो जाएगा H G S, C H three N C S, चाहो तो इसको लिख लो, चलो C H three N C S, ये हो गया एच जी एस प्लस दो हाइड्रोजन ये और दो क्लोरीन टू एच सी एल। कैसे भी लिखो, अपने समझने के लिए लिख रहे हैं, क्योंकि रिएक्शन को बैलेंस किया जाता है, क्योंकि परमाणुओं की संख्या खत्म नहीं होती है। तो भाई साहब ये मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया हो गई, शिमर्ड अभिक्रिया फिर मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया। अब है साइनाइड और आइसोसाइनाइड में अंतर। लास्ट क्वेश्चन बचा भैया इस चैप्टर का, मेथिल साइनाइड और एथिल साइनाइड और एथिल आइसोसाइनाइड।
या साइनाइड और आइसोसाइनाइड में अंतर बताइए। तो एथिल साइनाइड और एथिल आइसोसाइनाइड में अंतर देख लें। परीक्षण किया जाता है, गंध तीव्र परंतु अरुचिकर नहीं, अत्यंत दुर्गंध वाला होता है, जल में विलेयता विलयशील है, ये अल्प विलय है। अम्ल द्वारा जल अपघटन, प्रोपियोनिक अम्ल देता है, ये एथिल एमीन बनाता है, प्रोपियोनिक अम्ल देता है, ये एथिल एमीन बनाता है। देखो इसको कहते हैं प्रोपियोनिक अम्ल और ये है एथिल एमीन। अम्ल द्वारा जल, अम्ल की उपस्थिति में क्या करवा रहा है, हाइड्रोलिसिस करवा रहा है, सी एच थ्री सी एन, ये अमोनिया निकल जाएगा, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, एथिल एमीन देता है। सी सिक्स एच फाइव समझा देते हैं, C six H five N और यहाँ से दो हाइड्रोजन उठा लिए, C six H five N H two हो गया, दो हाइड्रोजन और बच रहे हैं तो एच सी, दो ऑक्सीजन बच रहे हैं, डबल ओ और एक हाइड्रोजन फिर लिख लिया H C double O H. इसी टाइप से इसमें C two H five C और ये एच टू ओ को आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, हम्म, ये एच टू ओ और ये एच ओ एच ऐसे लिख दिया तो ये एन एच थ्री निकल जाएगा, एन एच थ्री, ये एन एच थ्री और C H C two H five C double O H, C two H five C double O H. समझाने के लिए अपचयन प्रोपिलेमिन प्राप्त होता है, इसका अपचयन करवा दो प्रोपिलेमिन, मतलब दो हाइड्रोजन इसको मिल जाएंगे और दो हाइड्रोजन इसको मिल जाएंगे, तो C two H five C की जगह सी एच टू लिख दिया और ये N N H two, C two H five C H two N H two, क्या कहते हैं इसको, प्रोपिलेमिन। इसका अपचयन करवा दो तो मेथिल एथिल एमिन प्राप्त होता है, ठीक है, मेथिल एथिल एमिन प्राप्त होता है। तो दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन तो यहाँ जोड़ दो आप और एक हाइड्रोजन दे दो इसको, नाइट्रोजन को, तो C two H five N H C H three, methyl ethyl amine, methyl ethyl, methyl ethyl amine, C two H five N H C H three. तो ये हो गया डिफरेंस साइनाइड और आइसोसाइनाइड के बीच में अंतर। गंध कैसी आती है, जल में विलेयता, अम्ल द्वारा जल अपघटन और अपचयन, ये चार अंतर हो गए। और ये आपकी चार नंबर की यूनिट कंप्लीट फिनिश। तो हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरी पढ़ ली है भैया, बड़े मज़ेदार तरीके से। अब तैयारी करना आपके हाथ में है, ठीक है। तो साथियों काफ़ी कुछ मेहनत करना पड़ी आपके लिए, तो आपका फ़र्ज बनता है कि ये जो वीडियो है मेरे, ये पूरी प्लेलिस्ट सभी स्टूडेंट तक पहुंचा दो जिनको इसकी ज़रूरत है। शायद इनकी इससे कहीं ना कहीं उसके परसेंटेज में, केमिस्ट्री के परसेंटेज में इम्प्रूव हो, है ना। आराम से मैं कह रहा हूँ ना, अच्छे नंबर आएंगे, अच्छे परसेंटेज बनेंगे, सत्तर में से सत्तर नंबर आएंगे अगर अच्छे से क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशन की, क्योंकि इसके आधार पर अच्छे से सारे, अ, जो दूसरे क्वेश्चन भी आ गए, हर एक में वैसे अथवा में आता है, और अथवा में आ गया तो कोई ना कोई तो क्वेश्चन बैठेगा ही बैठेगा। बस आप अच्छे से सॉल्व कीजिए, जो भी है एज इट इज़ छाप के आइए, है ना। आपके जो भी क्वेश्चन आते हैं उनके आंसर देना है आपको, बिल्कुल छाप के आने हैं।
अच्छे नंबर आएंगे, कोई परवाह नहीं करना है, विदाउट टेंशन की एग्जाम देने जाना है। और टेंशन कब रहे, कब नहीं रहेगी, जब आपकी प्रिपरेशन अच्छी रहेगी तो। और अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है तो आपको टेंशन भी रहेगी। चलिए साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद। और आप सभी को एक बार और फिर नव वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई।